Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान स्टेट का stray vacancy round का शेड्यूल जारी हो चुका है। मैं आपको यहाँ शेड्यूल बताऊंगा और इसमें प्रोविजनल Seat Matrix भी जारी हो चुकी है, वो प्रोविजनल Seat Matrix के बारे में भी बात करेंगे। इसके बाद में 23 सितंबर को एक दूसरी प्रोविजनल Seat Matrix आएगी, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले एक बार शेड्यूल देख लेते हैं। तो राजस्थान के हर राउंड में registration स्टार्ट होते हैं, स्ट्रे में भी registration स्टार्ट हो रहे हैं। 22 सितंबर 23 से ये registration स्टार्ट हो रहे हैं और लास्ट डेट इसकी 24 सितंबर 23 रहेगी। seat अलॉटमेंट 27 और 28 को ऑफलाइन होगा और वो ऑफलाइन RUHS dental में होगा जहां पर राउंड 3 हुआ था। इसके बाद सिक्योरिटी डिपॉजिट वही है पहले वाली, 2 लाख रुपए private के लिए है, दस हज़ार रुपये डेंटल के लिए है और दस हज़ार और पाँच हज़ार government के लिए है कैटेगरी वाइज। इसके बाद में बात करें ज्वाइनिंग की तो 27 से लेके 30 सितंबर 23 तक RUHS dental में ही ज्वाइन करना है जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो जाती है। अब इसकी एक बार एलिजिबिलिटी के बारे में बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से कैंडिडेट stray vacancy round में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो एक तो जिन कैंडिडेट को राउंड 3 में seat अलॉट हो गई है या अपग्रेड करवाया है वो कैंडिडेट राजस्थान के stray vacancy round के लिए eligible नहीं है। यानी कि ये स्टेट के अगर राउंड 3 में seat अलॉट करवाई है वो कैंडिडेट इसके लिए eligible नहीं है। इसमें ऑल इंडिया राउंड 3 का कोई लेना देना नहीं है। इसमें स्टेट राउंड 3 से अलॉटेड कैंडिडेट हैं, आ, वो इसके लिए eligible नहीं है स्ट्रे वैकेंसी के लिए। और जिन्होंने कहीं भी seat ज्वाइन कर रखा है, या तो राजस्थान स्टेट में ज्वाइन कर रखा है या फिर ऑल इंडिया से ज्वाइन कर रखा है या किसी अदर स्टेट में seat ज्वाइन कर रखी है, जिनके पास seat ज्वाइन कर रखी है तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी नहीं होंगे, तो जिन कैंडिडेट ने seat ज्वाइन कर रखी है वो इसके लिए eligible नहीं है। तो दो प्रकार के कैंडिडेट eligible नहीं है, एक तो जिन्होंने seat कहीं भी ज्वाइन कर रखी है और दूसरे राजस्थान स्टेट के थर्ड राउंड से अलॉटेड कैंडिडेट इसके लिए eligible नहीं है। इसके बाद में बात करें हम Seat Matrix की, जो अभी Seat Matrix रिलीज हुई है ये एटीन्थ के बाद में जो Seat Matrix रही थी वही Seat Matrix यहाँ डिस्प्ले हुई है। तो इसमें government कॉलेजेस में कोई seat नहीं वैकेंट है, private कॉलेजेस में भी कोई किसी प्रकार की medical college में seat अवेलेबल नहीं है पैसिफिक को छोड़ करके। पैसिफिक उदयपुर में 18 seat अवेलेबल हैं।
ये एक private कॉलेज है। कैटेगरी वाइज ये आप seat देख सकते हैं। इसकी Seat Matrix में स्पेसिफिक की seat दिखाई गई है, वो 18 seat अभी भी हैं। बाकी किसी भी private medical college में, government medical college में, government डेंटल कॉलेज में कोई seat अवेलेबल नहीं है अभी तक। अब बात करते हैं डेंटल की, तो डेंटल private में काफ़ी सारी सीटें अवेलेबल हैं। इसमें government डेंटल में कोई seat अवेलेबल नहीं है। तो आप ये Seat Matrix देख सकते हैं। ये Seat Matrix आज 20 सितंबर 23 की है। अभी 23 को एक Seat Matrix और जारी की जाएगी। उसके अंदर जो कैंडिडेट, जैसे ज्वाइनिंग डेट राजस्थान की 21 सितंबर है, 21 सितंबर से तक जो कैंडिडेट ज्वाइन नहीं करते हैं तो वो seat वैकेंट होके आएगी, और वो seat वैकेंट होके आएगी वो 23 सितंबर 23 को जो Seat Matrix आएगा उसके अंदर दिखाई देगी। तो आप एक बार जो Rajasthan Stray के stray vacancy round में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो 23 को जो Seat Matrix आएगी उसमें ज़रूर चेक कर लें। अगर एक आध government की seat आती है उसमें तो ज़रूर आप पार्टिसिपेट करें जो डेट दे रखी है। जिन कैंडिडेट ने पहले registration कर रखा है उनको दोबारा से registration करने की आवश्यकता नहीं है। Stray vacancy round में वही कैंडिडेट फ्रेश registration कर सकते हैं जिन्होंने पहले registration नहीं किया है या फिर कंप्लीट नहीं किया है, वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं इसमें। तो जिन्होंने पहले registration कर रखा है उनको registration दोबारा करने की आवश्यकता नहीं है। तो अभी तक तो Rajasthan state stray vacancy round के लिए सिर्फ एक ही private medical college में seat है और डेंटल में सभी में सीटें हैं। तो उसके अकॉर्डिंग आप उनमें admission लेना चाहते हैं तो आ सकते हैं 27 और 28 को जयपुर। और इसके अलावा आप 23 को एक बार और Seat Matrix चेक कर लें जो रिपोर्टिंग के बाद आएगी, यानी कि 21 तक रिपोर्टिंग है, उसके बाद 23 को फिर से एक Seat Matrix पब्लिश होगी। अगर उसमें वैकेंट सीटें होके आती हैं तो आप इसमें ज़रूर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी राजस्थान स्टेट की stray vacancy round के बारे में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन हम लेकर के आते रहते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।